नई संसद, नया संग्राम, आपने पक्ष और विपक्ष के बीच में जो पूरी जंग छड़ी हुई है, इसी नई संसद की इमारत को लेकर जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इस पर ये जंग और उसकी पूरी कहानी, दलीले, तर्क, सब कुछ आपने सुन लिया है। थोड़ी जिर में हम आपको संसद के अंदर लेकर चलेंगे, अंदर की तस्वीरे आपको दिखाएंगे, लेकिन नई संसद के उदगाटन समारों को लेकर केंदर सरकार और विपक्ष आखिर क्यू है आमने सामने, और सरकार और विपक्ष की टकर के बीच सामने आ गए हैं AIMIM चीफ असदुदीन ओवैसी, नया अंगल लेकर साहब आए हैं, ओवैसी की पुलिटिकल थियोरी आखिर क्या है, वो क्यों यह कह रहे हैं कि राश्रपती रहीं, स्पीकर को उदगाटन करना चाहिए, स्पीकर अगर उदगाटन करेंगे, तो मैं जरूर आएंगा, इस रिप स्पोर्ट में देखें, इसका इनागरेशन पदान मंत्री को नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह थियरी ओफ सेपरेशन ओफ पावर्स का वाईलेशन है, लेजिसलेचर इंडिपेंडेंट है, पारलेमेंट, नई संसत पर सियासी कंट्रोवर्सी में यूं असद उद्दीन ओवैसी के अंट्री, बोले विपक्षी दलों का होंबर का धूरा है, नई संसत के उधगाटन का अधिकार, राश्पती या प्रधान मंत्री का नहीं, बल हम देश के वजीरियाजम से, पदान मंत्री से ये डिमांड करते हैं कि आप पीछे हट जाइए, आपका तो नाम आ जाएगा, फांडेशन स्टूट में, इनाउगरेशन, स्पीकर, ओम बिरला साब करने दीजिए, और पूरी देश को में से दीजिए कि आप ठियोरी ओफ से लेहाजा देश को नई संसत की जरुरत थी, यानि नई संसत पर सवाल उठाने वालों को OIC ने सीधा जवाब दिया, OIC यहीं नहीं रुके, बोले नई संसत का कॉंसेप्ट तो UPA सरकार ही लेकर आई थी, लेहाजा विरोध, पबलिसिटी स्टंट से ज्यादा कुछ नहीं है अब सवाल है कि 28 माई को जब संसत का उधगाटन होगा, OIC जाएंगे या नहीं, इसका जवाब सीधे OIC से सुनिए परधान मंत्री अगर राजी हो जाते हैं कि स्पीकर ओम बिरला इसका इनागरेट करेंगे, तो M.I.M. पार्टी उसमें उस फंक्शन में जाएगी अगर पदान मंत्री होने बात को नहीं जाएगी, तो हमारा मानना यह है कि पदान मंत्री एक्जेक्यूटिव के तौर पर वो थियोरी ओव सेपरेशन आव पावर्स को कमजोर करना चाते हैं विपक्षी दलों से दूरी बनाते हुए OAC ने नाया पासा फेका एक तीर से दो दाव चल दिया, मतलब ये की बायकॉट भी कर दिया और विपक्षी दलों से दूरी भी बनाए रखी यही तो है OAC मारका पॉल्डेक्स आज तक देरो